हेलो डियर लर्नर्स, फटाफट कॉन्सेप्ट सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे वर्ड्स के बारे में बात करने जा रहा हूं जिसको लेकर हमारे मन में बहुत गलत धारणा रहती है अगर हम हिंदी बोलते हैं तो। वो दो वर्ड्स हैं throw और Shout. अगर मैं आपसे पूछूं कि throw का जो हिंदी मतलब है वो क्या होता है तो यकीनन आप उसको फेंकना ही बोलेंगे, और अगर मैं आपसे पूछूं कि Shout का क्या मतलब होता है तो यकीनन आप चीखना या चिल्लाना ही बोलेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। जरा ध्यान से सुनिएगा कि क्या कॉन्सेप्ट है और throw जो है कैसे अलग-अलग Meaning दे सकता है। देखिए यहां पर मैंने दो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। पहला सेंटेंस आप देखेंगे, the soldier threw the grenade at the enemy. The soldier threw a grenade at the enemy. देखिए मतलब क्या है इसका, सोल्जर जो है उसने ग्रेनेड जो है वो दुश्मन की तरफ फेंक दिया। तो जो throw का मतलब हमें पता है फेंकना, बिल्कुल सही मालूम पड़ता है। लेकिन जब आप दूसरे सेंटेंस को देखेंगे वहां पर लिखा हुआ है the nurse threw the baby to the doctor. अगर हम उसी हिंदी को लगाएं यहां पर तो इसका मतलब तो बहुत ही खतरनाक निकलने वाला है कि भैया नर्स ने जो है बच्चा फेंक कर डॉक्टर के मार दिया। ऐसा नहीं है। याद रखिए अगर आप पहला सेंटेंस देख रहे हैं तो throw के साथ मैंने एट लगाया हुआ है। जब हम throw के साथ एट लगाते हैं तब हम ये कहना चाहते हैं कि हम किसी चीज को फेंक रहे हैं या सामने वाले पर अटैक कर रहे हैं। वहीं अगर आप दूसरा सेंटेंस देखेंगे तो आप पाएंगे वहां पर मैंने throw के साथ टू लगा रखा है। तो जब हम throw के साथ टू लगाते हैं तो हम ये कह रहे होते हैं कि उस चीज को जो है हम किसी को पास कर रहे हैं या किसी को दे रहे हैं, किसी को दे रहे हैं। पहले सेंटेंस में कहा जा रहा है सोल्जर ने जो है ग्रेनेड जो है अपने दुश्मन को फेंक कर मार दिया, और दूसरे वाले में कहा जा रहा है कि जो नर्स है उसने बच्चा जो है वो डॉक्टर को दे दिया। I hope आपको समझ में आया होगा। दूसरा सिमिलर शब्द है Shout. Shout को हम मानते हैं चीखना या चिल्लाना। आप देखिए पहला सेंटेंस यहां पर लिखा हुआ है और पहला सेंटेंस है the angry man shouted at his child. The angry man shouted at his child. इसका मतलब बिल्कुल वही है जो आप सोच रहे हैं कि गुस्साया आदमी जो है अपने बच्चे पर चीख रहा था, चिल्ला रहा था, बिल्कुल सही है। लेकिन आप दूसरा जो सेंटेंस देखेंगे, the lady shouted to the man for help. The lady shouted to the man for help. अब ये कैसा चीखना चिल्लाना हुआ कि मदद के लिए चीखी चिल्लाई, गुस्सा किया? नहीं। जब हम Shout के साथ टू लगाते हैं, जब हम Shout के साथ पहले जब एट लगाते हैं तो इसका मतलब है हम सामने वाले को टारगेट कर रहे हैं, हम चीख रहे हैं, हम चिल्ला रहे हैं, हम गुस्सा कर रहे हैं। जब चीखेंगे, चिल्लाएंगे, गुस्सा करेंगे तो सामने वाले को टारगेट ही कर रहे हैं ना। तो जब हम Shout के साथ एट लगाते हैं तो इसका मतलब है कि सामने वाला हमारा टारगेट है, हम उस पर गुस्सा कर रहे हैं। वही जो दूसरा सेंटेंस है वहां पर ये जो लेडी है ना, ये ना तो चीख रही है या ना ही ये चिल्ला रही है, ये क्या कर रही है? सामने वाले को बुला रही है मदद के लिए, इसको मदद चाहिए और ये आवाज दे रही है। याद रखेंगे Shout के साथ जो है जब हम टू लगाते हैं, क्या लगाते हैं? टू लगाते हैं, तो उसका मतलब ना चीखना होता है, ना चिल्लाना होता है, ना गुस्सा करना होता है, उसका मतलब होता है बुलाना। उसका मतलब क्या होता है? बुलाना। अक्सर ट्रांसलेशन में जो है हम ये गलतियां करते हैं जिसका रिजल्ट हमें एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलता है। होपफुली आपको ये छोटा सा कॉन्सेप्ट जबरदस्त तरीके से पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक और वर्ड है पुअर। ये जो वर्ड है पुअर आपने अपनी लाइफ में बहुत सुना होगा, जरा इसका Meaning मुझे बताइए कि इसके क्या-क्या पॉसिबल मीनिंग्स हो सकते हैं। कमेंट सेक्शन में टाइप करके जरूर बताइएगा। मुझे अगर फॉलो करना चाहते हैं तो मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। पूरे दिन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए मेरी बेहतरीन अंग्रेजी क्लासेस चलती हैं, तो अगर लॉजिकल तरीके से, मजेदार तरीके से सीखना चाहते हैं तो all of you are welcome. Thank you very much.